Bihar board से जितने भी विद्यार्थी क्लास नाइन, टेंथ, एलेवेंथ या ट्वेल्थ किसी भी क्लास में स्टडी कर रहे हैं, उनके लिए बिहार विद्यालय परीक्षा समिति दो तीन काफी महत्वपूर्ण बदलाव किया है, उसको लेकर अपडेट आया है। आइए उस अपडेट को समझते हैं। उसके साथ साथ matric inter board exam 2025 के लिए परीक्षा सेंटर, मतलब आपका एग्जाम कहाँ पे पड़ेगा, उस सेंटर की तैयारी भी बिहार बोर्ड कर रहा है, उसको लेकर भी अपडेट जारी किया गया, उस अपडेट की भी चर्चा करेंगे। देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है परीक्षा के साथ ही सक्रियता पर भी लेगा, स्कूल में उपस्थिति, सहयोग प्रवृत्ति का भी मूल्यांकन, नकलचियों के लिए उड़का दल गठित, तीसरी से बारहवीं मतलब क्लास थर्ड से लेकर बारहवीं तक की परीक्षा में अचानक निरीक्षण होगा। आगे की तरफ देखिए बताया जा रहा है यहाँ पे कि बिहार के बहत्तर हजार सरकारी स्कूलों में 18 से 30 सितंबर तक परीक्षा होगी। परीक्षा में नकल रोकने के लिए पहली बार बोर्ड परीक्षा की तरह ही उड़ाका दल का गठन किया गया है। यह दल स्कूलों में परीक्षाओं के दौरान अचानक निरीक्षण करेगा। नकलची छात्रों को पकड़ने के बाद उन पर कार्रवाई की जाएगी। जानकारी के मुताबिक एक से आठवीं तक की परीक्षा 18 से 26 सितंबर तक, जबकि नौवीं और दसवीं की परीक्षा 23 से 25 सितंबर तक और ग्यारहवीं और बारहवीं की परीक्षा 23 से 30 सितंबर तक होगा। हालांकि 25 सितंबर को जिउतिया है, इस दिन होने वाले परीक्षा में तिथि आगे की तरफ बदलाव किया गया है। अब यहाँ पे ये सब जो अपडेट है एक क्लास आपके लिए नहीं है, नाइन टेंथ के सिर्फ मतलब कि वन से लेकर एट तक के लिए है, ठीक है। अब यहाँ पे आज के इस अपडेट में क्लियर हो गया। यहाँ पे बताया जा रहा है कि जो आपका मासिक परीक्षा चल रहा था, चाहे क्लास वन से एट तक का जो अर्धवार्षिक परीक्षा हो रहा है या जो आपका नौवीं दसवीं का जो मासिक परीक्षा तेईस से पच्चीस सितंबर को होगा, हालांकि पच्चीस को नहीं होगा परीक्षा, उस विषय के एग्जाम छब्बीस को करके पच्चीस के दिन जिउतिया है, और ग्यारहवीं और बारहवीं की जो मासिक परीक्षा तेईस से तीस सितंबर तक होगा, तो उसमें अब चेक इन वगैरह होगा, ठीक है। मतलब कि अब आपका जो है जैसे बोर्ड एग्जाम में देखते हैं कि बोर्ड एग्जाम में आप सुनते होंगे कि मजिस्ट्रेट चेकिंग हो रहा है, तो उसी तरह आपका उड़का दल बनाया गया है, कुछ कर्मचारियों को बिहार बोर्ड नियुक्त किया है। वो डायरेक्ट आपके जैसे मासिक परीक्षा होता तो काफी स्कूल कॉलेज में देखा गया है कि अभी तक इतना दिन से मासिक परीक्षा हो रहा है, बट मासिक परीक्षा में काफी लापरवाही बरता जाता है। जैसे कि मासिक परीक्षा का कॉपी वगैरह जांच नहीं होता है, काफी जगह सिर्फ बिना कॉपी जांच के रिजल्ट बिहार बोर्ड को भेज दिया जाता है, काफी जगह बच्चे नहीं आते हैं फिर भी उनका अटेंडेंस वगैरह बना दिया जाता है। तो ये सभी और उसके साथ साथ काफी स्कूल कॉलेज में विद्यार्थी क्या करता है कि मोबाइल फोन वगैरह से लिखते हैं या बुक से कहीं से मतलब चीटिंग वगैरह करते हैं, तो उसको रोकने के लिए और ताकि ये विद्यार्थियों को लगे और आपके स्कूल के टीचर को लगे कि मासिक परीक्षा भी बोर्ड एग्जाम के जैसा था कि इसको गंभीरता से लिया जाए, क्योंकि मासिक परीक्षा इतना दिन से हो रहा है बट इसको गंभीरता से कोई भी विद्यार्थी या शिक्षक नहीं लेते हैं, इसलिए इसका गठन किया गया है। और ये अपडेट क्लियर कर दिया कि अब मासिक परीक्षा को भी आपको गंभीरता से लेना होगा और मासिक परीक्षा में भी जो चीटिंग वगैरह चलता है उस पर भी रोक लगेगा और मासिक परीक्षा के महत्व भी आप समझेंगे और जो विद्यार्थी चीटिंग वगैरह करते हुए मासिक परीक्षा में पकड़ाएंगे तो उन पर भी कार्रवाई वगैरह किया जाएगा। तो ये पहला अपडेट था। दूसरा यहाँ पे देखिए महत्वपूर्ण अपडेट है, बताया जा रहा है कि सभी माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक विद्यालयों से मांगी गई सूची।
पर्याप्त कंप्यूटर वाले स्कूलों में ही बनेंगे मूल्यांकन केंद्र। ये बताया जा रहा है कि matric inter board exam जो 2025 में कंडक्ट होने जा रहा है तो उसमें जो आपका कॉपी वगैरह कहाँ पे चेक होगा उसके बारे में यहाँ पे जानकारी है। देखिए आगे की तरफ बताया जा रहा है कि सात हजार से अधिक उच्च माध्यमिक विद्यालय हैं राज्य भर में, तीन हजार से अधिक माध्यमिक विद्यालय है बिहार में। अब नीचे की तरफ हम लोग पढ़ें तो यहाँ पे बताया गया कि पर्याप्त कंप्यूटर वाले स्कूल में ही मूल्यांकन केंद्र बनेंगे। इस बाबत बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने राज्य भर के सभी माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालय में उपलब्ध और कार्यरत कंप्यूटर की सूची मांगी है। जानकारी के अनुसार बिहार बोर्ड ने पर्याप्त संख्या में कंप्यूटर की उपलब्धता वाले विद्यालय को आगामी वर्ष माध्यमिक परीक्षा 2025 के उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन के केंद्र के रूप में स्थापित करने का प्रस्ताव रखा है। जिन विद्यालयों में पर्याप्त संख्या में कंप्यूटर की उपलब्धता होगी और कार्यरत कंप्यूटर होंगे वहां उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन कार्य किया जाएगा। इसके लिए बोर्ड ने एक फॉर्मेट जारी किया जिसमें मतलब कि सूची मांगा गया है कि किस स्कूल कॉलेज में कितना कंप्यूटर उसमें कितना कार्य कर रहे हैं। अब यहाँ पे जो ये अपडेट आप देख रहे हैं तो जहां पे भी मतलब matric inter board exam 2025 जो आपका कंडक्ट होगा फरवरी 2025 में, उसके बाद जो आपका कॉपी वगैरह जांच होगा उसके लिए भी बिहार बोर्ड तैयारी करना शुरू कर दिया है और ये सुनिश्चित कर रहा है कि अब इस साल कॉपी वहीं पे जांच होगा जहां पे कंप्यूटर की व्यवस्था, ताकि रिजल्ट और जल्दी जारी किया जा सके। क्योंकि बिहार बोर्ड का क्या होता है कि एक जगह पे देखिए जो आपका ऑब्जेक्टिव होगा पचास परसेंट, उसका तो कंप्यूटराइज मशीन से जल्दी आपका आंसर की वगैरह जारी करके बिहार बोर्ड आपके एग्जाम के बाद कॉपी वगैरह जल्दी चेक कर लेता है। बट जो सब्जेक्टिव है उसमें समय लगता है, क्योंकि सब्जेक्टिव का कॉपी जांच होता है, फिर उस कॉपी को बिहार बोर्ड तक फॉर्मेट, फिर बिहार बोर्ड तक भेजना, फिर वहां पे उसका आपका टेबुलेटिंग वगैरह करके अंक वगैरह जोड़ कर आपका नंबर वगैरह चढ़ना, तो इसमें समय लगता है। अब क्या होगा कि वहीं पे कॉपी जांच होगा, जिस स्कूल कॉलेज में कंप्यूटर होंगे तो उससे क्या होगा कि आज मान लीजिए कितना कॉपी जांच हुआ तो सीधे वहीं से वो लोग डाटा एंट्री कर देंगे, बिहार बोर्ड के कार्यालय में पहुंच जाएगा डाटा, और जिन भी विद्यार्थियों को कॉपी जांच होगा उनका अंक वगैरह चढ़ते रहेगा, मार्कशीट वगैरह तैयार होगा, जिससे कि बिहार बोर्ड और जल्दी रिजल्ट जारी कर सकेगा। और इस अपडेट से क्लियर हो गया कि आपका matric inter board exam 2025 बिल्कुल समय पे होगा फरवरी मंथ में, और आपका एग्जाम की तैयारी के साथ साथ आपका एक तरफ आप देख रहे हैं एग्जाम फॉर्म भरा रहा है, ओरिजिनल रजिस्ट्रेशन कार्ड आ रहा है, डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड में सुधार हो रहा है, उसके साथ साथ आपका कॉपी वगैरह के मूल्यांकन का भी बिहार बोर्ड तैयारी कर रहा है। इसका मतलब क्या है कि आपका एग्जाम बिल्कुल समय पे जैसा हर साल होता है वैसे ही फरवरी फरवरी 2025 में होगा। और उसके साथ साथ आपको भी अब गंभीरता से तैयारी शुरू कर देना है। अगर थोड़ा सा भी आप लापरवाही कर रहे हैं तो आप ये सभी अपडेट बता रहा है कि आपके एग्जाम में अब चंद दिनों का समय से समझिए आपका रिजल्ट का भी तैयारी बिहार बोर्ड शुरू कर दिया है, तो आपको भी इसी रूप में अब गंभीरता से पढ़ाई करना है। तो चाहे आपको मासिक परीक्षा का रूटीन देखना है या matric inter board exam 2025 का एग्जाम फॉर्म रजिस्ट्रेशन कार्ड की संपूर्ण जानकारी के लिए सिंपल सा आपको अपने मोबाइल फोन का कोई भी ब्राउजर ओपन करके गूगल सर्च बॉक्स में आइए और इस चैनल का नाम A r carrier point type करके सर्च कीजिए, आपके सामने सर्च रिजल्ट आएगा और A R career point dot com website इस तरह शो होगा। सिंपल सा आपको इस A R career point dot com website पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए ऑफिशियल वेबसाइट इस रूप में ओपन हो जाएगा। यहाँ पे Bseb update में आइएगा तो सभी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगा, जो भी अपडेट मैं बता रहा था। यहाँ पे matric inter का एग्जाम फॉर्म, रजिस्ट्रेशन कार्ड का लिंक, हर एक चीज यहाँ पे दिया गया है। चाहे क्लास इलेवेंथ का जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरा रहा है उसका भी लिंक है। यहीं पे नीचे की तरफ बढ़ेंगे तो अगर आप क्लास टेंथ के सितंबर वाले मासिक परीक्षा की जो चर्चा हम लोग कर रहे थे उस भी मासिक परीक्षा का यहाँ पे रूटीन वगैरह हर एक जानकारी मिल जाएगा। यहाँ पे क्लास ट्वेल्व कैटेगरी में अगर ट्वेल्व के विद्यार्थी तो अपना पूरा सितंबर वाले मासिक परीक्षा का यहाँ पे देख सकते हैं, नाइन्थ इलेवेंथ सभी कैटेगरी में सब क्लास का यहाँ पे अपडेट है। तो आज की इस पूरे वीडियो की सारांश में आपको बता दूं तो आज बिहार बोर्ड की तरफ से दो महत्वपूर्ण अपडेट जारी किया गया है। पहला अपडेट यह है कि अब आपका जो मासिक परीक्षा हो रहा है हर एक मंथ, उसमें भी अब बोर्ड एग्जाम के जैसा चेकिंग होगा। जैसे बोर्ड एग्जाम में बाहर से कुछ लोग आकर जांच करते हैं, कुछ कर्मचारी बिहार बोर्ड के, वैसे ही आपका इसमें भी जांच होगा, जिससे आपको ये पता चलेगा कि ये भी परीक्षा को आपको गंभीरता से लेना है। और इसमें भी अगर आप नकल वगैरह करने पर अब धीरे धीरे पाबंद लगा रहा है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति, तो इसको भी आपको गंभीरता से लेना है। और दूसरा महत्वपूर्ण अपडेट था matric inter board exam 2025 को लेकर के बिहार बोर्ड आपका एक तरफ हर एक कार्य कर ही रहा है, जैसे कि एग्जाम फॉर्म भरना, आपका ओरिजिनल रजिस्ट्रेशन कार्ड जारी करना, डमी रजिस्ट्रेशन कार्ड में सुधार करना, उसके साथ साथ आपका एग्जाम के बाद ताकि जल्द ही रिजल्ट जारी हो सके, इसकी भी तैयारी बिहार बोर्ड शुरू कर दिया है कि इस साल कॉपी वगैरह का जांच उसी स्कूल कॉलेज में होगा जहां पे कि कंप्यूटर की पर्याप्त व्यवस्था हो, ताकि एक तरफ रिजल्ट आपका कॉपी जांच हो और एक तरफ आपका वो रिजल्ट तैयार करके किस विषय में कितना अंक है आगे उसी दिन भेज दे बिहार बोर्ड के पास, ताकि आपका जल्दी रिजल्ट जारी हो सके। तो ये अपडेट ये भी बता दिया कि matric inter का बोर्ड एग्जाम इस साल नियत समय पे होगा और एग्जाम में काफ़ी कम समय, तो आपको भी अब गंभीरता से तैयारी करने की आवश्यकता है। बाकी सभी अपडेट पढ़ने के लिए आप A r carrier point search करके A R career point dot com website पर विजिट कर सकते हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।